हेलो फ्रेंड्स हाओ आर यू आई हो पोल फ्यूर फाइन मैं मैं संसारी स्वागत करते हूं आपके अपके अपने यूट्यूब चैनल फोकस्ट बाइलजी में जैस्ट बाइलजी अगर आपने भी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज लाइक शेयर ए नीट प्रिवस्ट के सीरीज चल लगी है जिसमें मैं एवरी कोश्टिन को डिसकस करती हूं और आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन मिलता रहें और आप उन वीडियो का भी फायदा लेते रहें treatment human reproduction के बार हम बात करें heumans are sexually producing and 위iparious organism sexually means जहां बार दो parents in one of a positive gender means one male and one female and 위iparious जो birth करते हैं child नागी eggs को नागी एग्स को अब पुछेंगे कि जो eggs को को बस्त करते हैं उन्हें क्या कहते हैं उन्हें कहते हैं और विपैरस होते हैं सो यहां हम बात करें रिप्रोड़क्टिव इवेंट्स के बारे में हीमन्स में कुछ रिप्रोड़क्टिव इवेंट्स होते हैं मिन जो भी रिप्रोड़क्शन है उसको हम कुछ इवेंट्स में distribute करते हैं और यह सब भी event after puberty देखने के दिये मिलते हैं और by birth नहीं होते हैं जैसे हम बात करें प्यूबर्टी क्या होती है भी हम इसके बारे हम बात करेंगे जैसे first event है आपका gamutogenesis means gamutes का formation होना फिर जब gamutes बन चुके हैं इन gamutes को transfer करना कहां पर female genital track में आपने देखा होगा कि female ही humans में female ही pregnancy consume करती है ना कि male so male के ही gamutes को transfer किया था female genital track में इस कौन कहते हैं insemination जब दोनों ही gamutes पास पास आते हैं तो उनका fusion होता है जिसे हम कहते है fertilization of fusion के बाद बनता है zygote जाइगोड बनने के बाद में जाइगोड डिवाइड करता है और blastocyst का formation करता है जिसका attachment होता है uterus की wall में in uterine wall uterine wall में implantation होने के बाद स्टार्ट होता है gestation period जिसे हम कहते है nine month of pregnancy period जिसे gestation period कहा जाता है gestation in ignoring development period फिर आता है आपका partization period partization nine month pregnancy के बाद में delivery of baby यह partization कहलाता है और यह से भी events होते हैं यह होते हैं after puberty puberty क्या होती है जब आपको secondary sexual characters male या female में show होने लगए उसे हम जाते है प्यूबर्टी प्यूबर्टी इंडिया में 13 to 15 के under में आ जाती है कि male में and female दोनों में और यहां पर होता क्या है यहां पर secondary sexual character developed होने लगते है अब secondary sexual characters क्या होते हैं जैसे के male में में दाड़ी का और मुच्छों का आना chest का हैस का आना armpit में हैस का आना at all and females में disc size increase होना voice का change होना and muscles का start होना menstrual cycles का start होना difference between male and female reproductive events सभी male and female में reproductive events अलग अलग होते हैं जैसे gestation आपको male में देखने के लिए नहीं मिलेगा एक्जेंपल gametogenesis male में throughout life होती है और female में 50 की age तक होती है female में menses जो होते हैं वो 50 की age के बाद बंद हो जाते हैं जिसे हम कहता है मेनो बॉस इसके एक टाम होता है मेनार की जिसमें में स्टार्ट होते हैं अब प्यूबर्टी पर होता क्या है चलिए इसमें बात करते हैं प्यूबर्टी में हमें कुछ चेंज देखने के लिए मिलते हैं और यह चेंज होते हैं कुछ हर्मोन्स की वजा से जैसे अ Apple की Correct होना यह से फेश पर ग्रोथ होना लेग्स पर घ्रोथĩ बगलों पिट्स पर आमपिट ऑर्लो में अंड बिट्वीबर्ट प्रिविट पर्ट्स का गरोह होना जैसे पहने संस्थी जाए डेस पर श्टाय का है बीस चीनल को सुब्काब जाए ताकर आगे आने वारी वाली वीडियो सकीनितिस्ट गुनलते हैं ताकर या लख पैल इक यह तुक्नि पनाल तनहीं , एकिए अदू वाह कर दो कर दो कर दो